भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक कहता है, भारत अर्थात इंडिया राज्यों का एक संघ है। ऐसे में भारत में कई राज्य हैं और कई राज्यों की अपनी राजनीतिक स्थिति है। आज के सेशन में हम बात करेंगे पिछले वर्ष जो महाराष्ट्र में राजनीतिक संकट उत्पन्न हुआ था उसे लेकर हाल ही में Supreme Court ने एक फैसला दिया है। तो Supreme Court का हालिया फैसला क्या है और महाराष्ट्र का वह राजनीतिक संकट क्या रहा है, उसके बारे में भी आज हम चर्चा करेंगे। Drishti I A S के IN NEWS programme में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि और आज हम चर्चा करने वाले हैं किस टॉपिक में, महाराष्ट्र पर Supreme Court के हालिया फैसले के संदर्भ में और क्या था राजनीतिक संकट उस समय महाराष्ट्र में, जिसे लेकर Supreme Court में याचिका दायर की गई थी। सबसे पहले देखेंगे कि हम किन बिंदुओं पर चर्चा करने वाले हैं, यानी सबसे पहले हम खबर पर चर्चा करेंगे, खबर कहाँ प्रकाशित की गई थी, इसके बाद यह चर्चा में क्यों आ गई है, इसके बाद जानेंगे वर्ष दो हज़ार बाईस में महाराष्ट्र में कौन सा राजनीतिक संकट था या, या, या यह राज, राजनीतिक संकट क्यों उत्पन्न हुआ था। इसके बाद जानेंगे शिवसेना से संबंधित मामले के संदर्भ में और कौन कौन सी याचिकाएं Supreme Court में दायर की गई थी उस समय। उसके बाद हाल ही में Supreme Court ने इससे जुड़ा क्या फैसला सुनाया है। फिर आज के सेशन पर आधारित एक प्रश्न होगा जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। आपके लिए एक और बात, यह पूरा टॉपिक आखिर सामान्य अध्ययन के किस पेपर से संबंधित है यह आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। चलिए बढ़ते हैं, खबर को देखते हैं। खबर बहुत सारे न्यूज़पेपर में प्रकाशित की गई है, लेकिन आज ये जो खबर ली गई है the Indian express से ली गई है। खबर क्या है? खबर है Supreme Court verdict on Maharashtra, what was the twenty twenty two political crisis in the state, यानी वर्ष दो हज़ार बाईस का स्टेट में पॉलिटिकल क्राइसिस क्या रहा है और इसे लेकर हाल ही में Supreme Court ने क्या फैसला सुनाया है, आज हम इस पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले देखेंगे कि यह खबर चर्चा में क्यों आ गई है, इस पर हमने बात भी की। अभी हाल ही में महाराष्ट्र की जो राजनीतिक स्थिति रही है, राजनीतिक जो उथल पुथल मचा था पिछले वर्ष यानी वर्ष दो हज़ार बाईस में, उसे लेकर Supreme Court ने एक बड़ा फैसला सुनाया और इससे संबंधित जो भी याचिकाएं दायर की गई थी, जिन जिन विषयों से संबंधित याचिकाएं दायर की गई थी, Supreme Court ने उन सभी विषयों पर अपने अपने मत यहाँ पर प्रकट किए हैं। यह फैसला सर्वसम्मति से सुनाया गया है, जिसमें पांच जजों की संविधान पीठ बैठी। इसमें कौन कौन से जज शामिल थे? तो इसमें सी जे आई यानी भारत की मुख्य न्यायाधीश शामिल थे, इनकी अध्यक्षता में ही इसका गठन किया गया था। इसके अलावा इनमें और चार जज भी शामिल थे जिनके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। यानी यह फैसला किससे सुनाया गया है? सर्वसम्मति से यह संविधान पीठ का यह फैसला सुनाया गया है। आइए देखते हैं कि आखिर क्या राजनीतिक संकट महाराष्ट्र में उत्पन्न हो गया था। यदि हम बात करें राजनीतिक संकट के संदर्भ में, तो जब वहां पिछले वर्ष <clears throat> यानी वर्ष दो हज़ार बाईस में वोटिंग हुई, उसके तुरंत बाद इक्कीस जून दो हज़ार बाईस को सी एम ठाकरे ने, जो कि उस समय तत्कालीन सी एम थे, उन्होंने शिवसेना विधायकों की एक तत्काल बैठक बुलाई थी और बैठक में उन्होंने कुछ विधायकों को नदारद पाया था। ऐसा माना जाता है कि eknath शिंदे के साथ पंद्रह अन्य विधायक, टोटल सोलह विधायक मीटिंग से नदारद थे और इन्होंने यानी एकनाथ शिंदे ने इन सभी विधायकों के साथ मिलकर अपने गुट के वर्चस्व का दावा कर दिया था। इसके बाद क्या हुआ?
इसके बाद जब ये इन विधायकों ने राज्यपाल को चिट्ठी लिखी तो इसी चिट्ठी के आधार पर उस समय जो तत्कालीन राज्यपाल थे महाराष्ट्र में, कौन, बी एस कोश्यारी, इन्होंने क्या किया, तत्कालीन सी एम यानी उद्धव ठाकरे को फ्लोर टेस्ट के लिए आमंत्रण भेज दिया और फ्लोर टेस्ट का आदेश दे दिया। इसके बाद क्या किया, इसके बाद क्या हुआ, वहां पर तत्कालीन सी एम यानी मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने अगले ही दिन क्या किया, कॉन्फ्रेंस की और कॉन्फ्रेंस में ही उन्होंने लाइव क्या किया, अपने पद से यानी सी एम के पद से इस्तीफा दे दिया, बिना ही फ्लोर टेस्ट फ्लोर टेस्ट दिए, यानी फ्लोर टेस्ट के पहले ही उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। और इसके बाद फिर क्या हुआ, एकनाथ शिंदे जी मिलकर, किसके साथ मिलकर, बी जे पी के साथ मिलकर उन्होंने क्या किया, महाराष्ट्र में वे उन्होंने सरकार बना ली और वे सी एम बने। अब आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि डिप्टी सी एम कौन बना। यदि हम बात करें इन विधायकों के संदर्भ में तो ये विधायक ऐसा माना जाता था, पहले सोलह विधायक सूरत गए, उसके बाद फिर गुवाहाटी गए और ये काफी यह मामला काफी चर्चा में भी था उस समय। तो आप सभी जानते होंगे कि वह मामला क्या था। यानी हमने चर्चा कर ली इस राजनीतिक संकट के बारे में। अब हम जानेंगे कि आखिर यह पूरा मामला क्या रहा, क्योंकि जब यह पूरा केस हुआ तो इसके बाद क्या हुआ, अपने अपने पक्षों को लेकर यहाँ याचिकाएं दायर की गई, कहाँ पर, कोर्ट में। तो आइए देखते हैं कि आखिर कोर्ट में जो याचिकाएं दायर की गई वो किस संबंध में थी और यह मामला क्या था। दरअसल शिवसेना के प्रतिद्वंदी इसमें दो समूह हैं, एक एकनाथ शिंदे वाला समूह है जो बी जे पी के साथ बाद में क्या करते हैं, सरकार बनाते हैं महाराष्ट्र में, और एक उद्धव ठाकरे जो जिन्होंने सी एम पद से इस्तीफा दे दिया। इनके बीच में यहाँ पर राजनीतिक संकट या राजनीतिक उथल पुथल हुई थी। यानी राजनीतिक संकट के संबंध में पिछले वर्ष इन्होंने ही Supreme Court में याचिकाएं दायर की। ये याचिकाएं कौन कौन सी थी? इसमें शिंदे समूह की याचिका में उन्होंने क्या कहा था कि उनके जो समर्थन वाले विधायक हैं उन्हें क्या उन्हें अयोग्य घोषित करने के लिए नोटिस जारी किया गया था। तो ऐसा कहा गया कि इस नोटिस को जो जारी किया गया है इससे उन्होंने चुनौती दी और इसके खिलाफ इन्होंने क्या कहा, याचिका दायर कर दी, कहाँ, Supreme Court. और ऐसे ही ये याचिका किसने दायर की थी, यदि हम बात करें कि यह नोटिस जारी करने की बात किसने कही थी, उद्धव ठाकरे जी ने कही थी। तो यह इन्होंने भी एक याचिका दायर की कि उन्हें वापस से सरकार बहाल करने का आदेश दिया जाए और उन, उनकी जो याचिका का मुख्य बिंदु यही था, वे जो सोलह विधायक हैं उनकी जो सदस्यता है उसे रद्द कर दी जाए। यानी और इसके बाद फिर जो बागी विधायक हैं उन्होंने क्या कहा कि अयोग्यता की कार्रवाई के खिलाफ अदालत किया, अदालत का दरवाजा खटखटाया और यहाँ पर याचिका दायर की। इसमें उस समय अगस्त दो हज़ार बाईस में शीर्ष अदालत की तीन न्यायाधीशों की पीठ ने सुनवाई की थी और एक फैसला सुनाया था। इस फैसले में उन्होंने क्या कहा था कि यह जो मामला है वह काफी गंभीर है, जिसमें मामला दल बदल से भी संबंधित है। इसके अलावा यह मामला जो विधायक है उनकी अयोग्यता या योग्य बने रहने से भी संबंधित है, इससे जुड़ा क्या फैसला होना चाहिए। इसके अलावा यह मामला महाराष्ट्र की राजनीति से भी संबंधित है।
तो इनसे संबंधित सभी मामले से जुड़े जो भी फैसले हैं, इन तीन न्यायाधीशों की जो पीठ है उन्होंने क्या कहा कि इसके लिए एक बड़ी संविधान पीठ की जरूरत है और फिर उन्होंने इसके बाद पांच जजों की संविधान पीठ का गठन किया गया और इनके पास यह फैसला, यह जो पूरा मामला था, ये पूरी याचिका है, यह भेजी गई। इसके बाद इन पांच संविधान पीठ ने इन पूरे इस पूरे मामले को सुना और सोलह मार्च को याचिकाओं पर सुनवाई पूरी करने के बाद इन्होंने अपने फैसले को सुरक्षित कर लिया। अब हम बात करते हैं Supreme Court के फैसले के संदर्भ में कि आखिर Supreme Court ने इससे जुड़ा क्या फैसला हाल ही में सुनाया। यदि हम बात करें तो दोनों समूहों की सभी याचिकाओं पर यहाँ बा, बात सुनी गई, इन सभी याचिकाओं पर चर्चा हुई और बेंच ने इस पर सुनवाई की। सभी याचिकाओं को सुनने के बाद Supreme Court की पांच जजों की संविधान पीठ ने फैसला सुना। क्या कहा उन्होंने? उन्होंने कहा कि हम अब उद्धव ठाकरे की सरकार को बहाल करने का फैसला नहीं दे सकते, क्योंकि उन्होंने अपने फ्लोर टेस्ट को करने से पहले ही, फ्लोर टेस्ट होने से पहले ही लाइव अपना अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। यानी उन्हें फ्लोर टेस्ट से पहले ही उन्होंने इस्तीफा दे दिया, इसलिए अब उनकी सरकार को बहाल करने का फैसला Supreme Court नहीं दे सकती। इसके अलावा राज्यपाल से संबंधित मामले में Supreme Court ने क्या कहा कि विश्वास मत के लिए राज्यपाल की कार्रवाई को उन्होंने अवैध घोषित किया। उन्होंने कहा कि यह संविधान से संगत नहीं है, यानी केवल चिट्ठी के संदर्भ में कि कुछ विधायकों ने इन्हें चिट्ठी लिख दी, इस आधार पर फ्लोर टेस्ट के लिए आप सी एम को यहाँ पर नहीं भेज सकते या फ्लोर टेस्ट का आदेश आप नहीं दे सकते। ये किसने कहा? Supreme Court की पांच जजों के फैसले के बाद यह निर्णय निकलकर सामने आया। अब बात करें कि इसमें कौन कौन से जज शामिल थे, यानी ये पांच जजों की जो पीठ बैठी थी उसमें कौन कौन से जज थे। तो हमने चर्चा की कि मुख्य न्यायाधीश शामिल थे भारत के, जिनका नाम है डी वाई चंद्रचूड़। इसके अलावा चार अन्य न्यायाधीश भी शामिल थे। कौन कौन? Justice M R Shah, Krishna Murari, Hima Kohli और पी एस का नाम आप याद रख सकते हैं। कहीं एग्जाम्पल देने के तौर पर आप इसका एग्जाम्पल यहाँ दे सकते हैं। इसके अलावा Supreme Court ने जो वर्तमान सरकार बनी हुई है महाराष्ट्र, उसे बहाल करने के बारे में क्या कहा कि वह सरकार बनी रहेगी। आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन में। इस, इससे पहले आज के सेशन पर आधारित एक प्रश्न है जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। प्रश्न है, महाराष्ट्र में Supreme Court ने किसकी सरकार बने रहने का आदेश दिया है? उद्धव ठाकरे, एकनाथ शिंदे, अरविंद केजरीवाल, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न का सही जवाब कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें। मिलते हैं अगले विषय में, तब तक के लिए नमस्कार।